Hello guys, welcome to achieveias. My name is Ayush Mithi. इस वीडियो में हम अपनी NCERT सीरीज़ चल रही थी एक्सप्लेनेशन वाली, उसको कंटिन्यू करेंगे। क्लास ट्वेल्थ की थीम वन हम पढ़ रहे थे, lecture 1 अपलोड किया जा चुका है, lecture 2 है ये। और lecture 1 से रिलेटेड मैंने क्वेश्चन Telegram चैनल पे भी डाला था achieveias के, लेकिन 30% से कम लोगों ने इसे सही किया था, जो कि ये दिखाता है कि आपको पढ़ने के तरीके में थोड़ा बदलाव लाना पड़ेगा और क्या करना पड़ेगा, कैसे पढ़ना होता है, एग्जाम में कैसे आता है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आकाश सर के द्वारा भी Polity NCERT की सीरीज़ चल रही है, 4 lecture अपलोड किए जा चुके हैं, तो आप उन्हें भी देख सकते हैं। चलिए हम पढ़ते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन पे पहला lecture अगर आपने देख लिया हो तो सेकंड lecture हम शुरू करते हैं। जिन्होंने नहीं देखा वो देख सकते हैं और ज़रूरी है वो देखना पहले। तो मोहनजोदारो की हम बात कर रहे थे। मोहनजोदारो में दो सेटलमेंट थे, एक तो सीटाडेल और एक लोअर टाउन। लोअर टाउन की बात करें तो यहाँ पे रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स थी। रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स मैं दिखाता हूँ आपको, और उसके बीच में कोर्टयार्ड था। जैसे ये आपकी रेसिडेंशियल बिल्डिंग है एक, ये कोर्टयार्ड है और ये रूम्स हैं, ठीक है, ये रूम्स हैं अलग-अलग। यहाँ से आप देख सकते हो एंट्रेंस है। एक ख़ास बात एंट्रेंस की क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले पढ़ लेते हैं। जो कोर्टयार्ड था ना, यहाँ पे कुकिंग, वीविंग, ये सब एक्टिविटीज़ तो होती थी। और सबसे बड़ी बात क्या है कि प्राइवेसी की लोग बहुत चिंता करते थे, जो मोहनजोदारो में लोग थे, क्योंकि घरों, घरों में खिड़कियां नहीं होती थी इनके, ठीक है, घरों में खिड़कियां नहीं होती थी और मेन एंट्रेंस था उससे डायरेक्ट व्यू नहीं दिखता था घर के कोर्टयार्ड का। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे कोर्टयार्ड पे कुछ भी कर लो, आदमी कहाँ से आएगा? आदमी आएगा यहाँ से, यहाँ से एंटर होएगा, सीधे नज़र कहाँ पड़ेगी पता ही नहीं चलेगा यहाँ लोग क्या कर रहे हैं। तो एक तो खिड़कियाँ नहीं, दूसरा सीधे कोर्टयार्ड नहीं दिख रहा, तो यानी प्राइवेसी को लेकर थोड़ा वो ज़्यादा ही चिंतित थे। हर घर का अपना एक बाथरूम था और जो ड्रेन्स थी वो कनेक्टेड थी घरों से। जो कचरा निकलता था, जो what, waste water निकलता था, वो गलियों की जो नालियाँ थी उनसे कनेक्टेड थी। कुछ घरों में, ध्यान रखना, कुछ, कुछ घरों में सीढ़ियाँ भी थीं और बहुत से घरों में कुएं भी थे, जो कि ज़रूरी नहीं है कि अंदर से ही आया जाए, बाहर से भी उसको एसेस किया जा सकता था। जैसे यहाँ से, यहाँ से कोई व्यक्ति आया और यहाँ कुएं से पानी पिया, यानी कोई भी अगर रास्ते में जा रहा है आदमी, ट्रैवलर है, पासर बाय है, तो वो यहाँ से पानी पी सकता है और यहीं से जा सकता है।
इसके लिए यहाँ एक दरवाज़ा था। तो सारे घरों में नहीं, कुछ घरों में कुएँ थे और कुछ घरों में सीढ़ियाँ थीं। अब यूपीएससी यहीं से क्वेश्चन पकड़ लेता है कि ऑल हाउसेज हैव स्टेयरकेसेस या all houses had the walls wells, है ना। मोहनजोदारो में ऐसा नहीं था, ऑल हाउसेज नहीं थे, कुछ ही हाउसेज थे, ठीक है। तो शब्दों पे गौर करो, मोहनजोदारो में 700 से ज़्यादा कुएँ मिले हैं, 700 से ज़्यादा कुएँ मिले हमें। अब कई बार ये बॉक्सेस भी अपन छोड़ देते हैं। यहाँ भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखी हुई है कि ड्रेनेज सिस्टम लार्जर सिटीज़ में ही नहीं बल्कि स्मॉलर सेटलमेंट्स में भी थे। अब क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, यूपीएससी पूछ सकता है कि drainage systems were unique to the larger cities, not they were not found in smaller settlements, ये भी पूछ सकता है। और लोथल में अगर देखें तो जो घर थे वो मड ब्रिक्स से बने हुए थे और ड्रेन्स बर्न्ट ब्रिक्स से बनी हुई थी, यानी ड्रेन्स पे अच्छा खासा ध्यान दिया जाता था। और मैं आपको बता दूं जो नालियाँ होती थी वो ढकी हुई होती थी, ठीक है। यानी कि एक, अब देखो नालियाँ हैं, ढकी हुई हैं, ड्रेन सिस्टम है, तो उसको संभालने के लिए भी कोई तो चल मेंटेनेंस चाहिए होती है। तो यानी कि वहाँ पे प्रॉपर म्यूनसिपलिटी थी, म्यूनसिपलिटी थी तभी नालियों से इतना मेंटेनेंस और ढकना, उनको साफ करना और ये सब हो पाता था, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं जो आज भी लोगों को चौंकाती है। अब हमने लोअर टाउन की बात कर ली, अब यह है हमारा सिटाडेल। सिटाडेल में बहुत ही चीज़ें हमको मिली है, जैसे ग्रेट बाथ है, ठीक है, ग्रेट बाथ हो गया, ग्रेट कोर्टयार्ड हो गया, यहाँ पे कॉलेज बताया जा रहा है, स्तूपा एरिया यहाँ पे कुछ कहा जा रहा है, इस आपने देखा होगा फोटो में कि सिटाडेल में। और ठीक है, तो हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि लो सिटाडेल और जो लोअर टाउन है वो सेपरेटेड है वॉल के थ्रू, एक दीवार है दोनों के बीच में, है ना। सिटाडेल में भी हमने कई तरह के स्ट्रक्चर्स देखे और उनका एक स्पेशल पब्लिक पर्पस था, जैसे कि एक वेयर हाउस हमने देखा, एक वेयर हाउस भी है, गोडाउन भी है, जिसमें जो भी ज़रूरत का टाइम पे सामान होगा वो रखवाया जाता होगा। एंड ग्रेट बाथ, एक ग्रेट बाथ भी हमको मिली है। ग्रेट बाथ मैंने आपको दिखाया भी मैप में, लार्ज रेक्टेंगुलर टैंक था और चारों साइड से सराउंडेड था बाय अ कॉरिडोर। सीढ़ियाँ थी, स्टेप्स थी, ठीक है, नॉर्थ और साउथ में, इतना याद मत रखना, नॉर्थ और साउथ में सीढ़ियाँ थी और रूम थे तीनों साइड उसके, एक में तो कुआं भी था, और ज़्यादा कुछ काम का इसमें है नहीं, लेकिन एक जो अंदाज़ा लगा सकते हैं आर्कियोलॉजिस्ट कि इसकी यूनिकनेस जो थी और जिस कंटेक्स्ट का भी अंदाज़ा लगाया जा सकते हैं कि कहाँ ये यूज़ होता था, तो ये कोई स्पेशल रिचुअल में यूज़ होता था, कोई वर्शिप होती होगी जिसमें यूज़ किया जाता होगा इसका, सब लोग नहाते होंगे या फिर ऐसा ही कुछ होता होगा, हमें प्रॉपर कुछ पता नहीं, लेकिन हम अनुमान लगा सकते हैं। ट्रैकिंग सोशल डिफरेंसेस, अब इनइक्वालिटी कितनी थी हमें ये पता चल गया कि एक टाउन था बड़ा सीटाडेल जो वॉल्ड था जिसमें ग्रेट बाथ थी, वेयर हाउसेस थे, और एक तरफ लोअर सेटलमेंट थे जिसको लोअर टाउन भी बोल रहे हैं, और दोनों सेपरेट थे। लेकिन क्या ये हम कह सकते हैं कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटी थी? तो ये पता कैसे किया जाए? तो आर्कियोलॉजिस्ट ना कई तरह की स्ट्रेटेजीज ट्राई करते हैं सोशल और इकोनॉमिक डिफरेंसेस देखने के लिए। तो इनमें से एक है बुरियल्स को देखना, जो दफनाया कैसे जाता था वहाँ के लोगों को। तो दफनाया कैसे गया जब ये देखा गया तो इजिप्ट में तो आपको पता है ममीज़ होती हैं, है ना, और पिरामिड्स होते हैं। इजिप्ट में आपके रॉयल बुरियल्स थे, बहुत पैसा वहाँ पे मम्मी के साथ दफनाया जाता था। हड़प्पा की बात करें तो इतना कुछ था नहीं, मतलब थोड़े बहुत डिफरेंसेस होते हैं, थोड़े बहुत डिफरेंसेस बुरियल्स में देखे गए, लेकिन क्या ये आप कह सकते हो कि एक सोशल डिफरेंस के तौर पे जाना चाहिए, जाना चाहिए इसको कि कोई अलग तरीके से दफनाया जा रहा है, कि इसमें कुछ आ, कुछ प्रेशियस सेमी प्रेशियस मेटल्स हैं, किसी में नहीं है, तो क्या ये सोशल डिफरेंसेस का एक इंडिकेशन है? तो ये कह रहे हैं नहीं, वी आर नॉट श्योर, हमें अभी कुछ पता नहीं है इस बारे में, ठीक है। तो ये भी याद रखना, अभी ये श्योरिटी नहीं है, क्योंकि मैं बता रहा हूँ ना कुछ बुरियल्स में आपको पोट्री और ऑर्नामेंट्स देखने को मिलेंगे कि भाई होता है ना कि आदमी मर रहा है तो आफ्टर लाइफ ये चीज़ इसके साथ चली जाएंगी। ज्वेलरी मैन और वुमेन दोनों के बुरियल्स में हमको दिखी है, ये याद रखना। और माइक्रोबीड्स भी कई तरह के मिलते हैं, एक मेल का जो स्कल है उसके पास में माइक्रोबीड्स भी मिली हैं, कई जगह तो कॉपर मिरर्स भी मिले हैं। लेकिन एज अ होल अगर दिमाग लगाए तो बहुत प्रेशियस थिंग्स जितना जैसे इजिप्ट की पिरामिड ममीज़ के लिए किया जाता था, उतना बड़े स्केल पे ऐसे वेल्थी चीज़ें दफनाना शौक नहीं था हड़प्पन्स को, ऐसा कहा जा सकता है सेफली, ऐसा अपीयर होता हुआ दिखाई देता है।
ये तो बात कर ली हमने बुरियल्स की। एक और स्ट्रेटजी है कि वहाँ पे डेली यूज़ कौन से मटेरियल का होता था। तो पहला तो ये है कि डेली यूज़ के आर्टिकल जैसे आपके होते थे ऑर्डिनरी मटेरियल जैसे स्टोन और क्ले, जिसमें आपकी पोट्री हो गई, नीडल्स हो गए, है ना, जो रोज़मर्रा की आने वाली वस्तुएं, ये हर जगह मिल जाते थे। अब लग्जरी किन चीज़ों को कह सकते हैं ऑब्जेक्ट्स को, जो रेयर थे या फिर ऐसी चीज़ों से बने हैं जो कॉस्टली थे या दूर दराज इलाकों से आए हैं या कॉम्प्लिकेटेड टेक्नोलॉजी से आए हैं। तो अगर आप देखोगे कुछ पोर्ट्स वहाँ पे मिले, ठीक है, कुछ पोर्ट्स मिले क्योंकि वो काफ़ी डिफ़िकल्ट थे बनाने। जैसे ये है, अब आपको लगने में बहुत सिंपल लग रहा होगा लेकिन उस टाइम थोड़ा डिफ़िकल्ट था इसको बनाना, तो इसको एक लग्जरी के तौर पर समझा गया आर्कियोलॉजिस्ट के द्वारा कि जो पोर्ट्स हैं ये लग्जरी थे क्योंकि बहुत मेहनत का काम होता था, टेक्नोलॉजी लगती थी। सिचुएशन और भी कॉम्प्लिकेट तब हो जाती है आर्कियोलॉजिस्ट के लिए, इतिहासकारों के लिए, जब हम देखते हैं कि और भी कुछ वस्तुएँ हैं जो रेयर भी मटेरियल से बनी हैं लेकिन वो डेली यूज़ में आ रही है। अब डेली यूज़ में आ रही है तो क्या उसे लग्जरी कह सकते हैं? तो स्पष्ट रूप से तो कुछ सामने नहीं है, लेकिन हम इनका अच्छे से स्टडी करें तो ये पाया जाएगा कि जो रेयर ऑब्जेक्ट्स हैं, जो वैल्यूएबल मटेरियल से बनी है, वो मोहनजोदारो और हड़प्पा के आसपास दिखाई देती थी जनरली। ऐसा नहीं है कि केवल यहीं दिखाई देती थी, ये वर्ड पकड़ो, जनरली यहीं दिखाई देती थी और रेयरली बहुत कम स्मॉलर सेटलमेंट पे दिखाई देती थी, है ना। तो ये याद रखना। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो पॉट्स अभी मैंने आपको दिखाए ये मोहनजोदारो हड़प्पा में ही मोस्टली मिले हैं, और जो परफ्यूम बोटल्स हैं ये यहाँ पे मिले हैं, लेकिन जो स्मॉलर सेटलमेंट्स में जैसे कालीबंगन है वहाँ पे नहीं मिले। और गोल्ड की भी बात करें तो वो भी रेयर था, तो वो भी हड़प्पन साइट्स पे मिले हैं, स्मॉलर सेटलमेंट्स पे दिखाई नहीं दिए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ तो हमारे सामने प्रूव हो गई। क्राफ्ट प्रोडक्शन की बात करते हैं अब। भाई क्राफ्ट प्रोडक्शन क्या होता है, जैसे आपकी बीड मेकिंग हो गई, मेटल वर्किंग हो गया, सुनार लुहार ये सब हो गए, ठीक है। तो भाई बहुत सारे मटेरियल यूज़ होते थे उस टाइम पे, मटेरियल यूज़ होते थे बीड्स बनाने के लिए, जैसे कार्नेलियन हो गया, जेस्पर हो गया, क्रिस्टल हो गया, क्वार्ट्ज हो गया, स्टेटाइट हो गया, मोस्टली स्टेटाइट यूज़ लिया जाता था, याद रखना। मेटल्स कॉपर ब्रॉन्ज गोल्ड भी यूज़ में लिया जाता था, बहुत इंपॉर्टेंट है। और कुछ बीट्स को कई तरह के स्टोन से बनाया जाता था, है ना। शेप्स भी अलग अलग थी, cylindrical, disc shaped, spherical, segmented, shapes अलग अलग, मटेरियल अलग अलग, बहुत सी चीज़ें, बहुत सी वैरायटीज़ वहाँ पे थी।
अब ये देख सकते हैं आप, इस तरह से जो है बीड्स वगैरह, मालाएं वगैरह दिखती थी। अब टेक्निक्स भी अलग-अलग थी। एक स्टेटाइट जो सॉफ्ट स्टोन था वो इजीली आपको मिल जाता था, तो स्टेटाइट से ज़्यादा बनती थी, कई तरह की शेप्स निकल के आती थी। लेकिन हम पूरी तरीके से समझ नहीं पाए आज भी कि किस तरीके से ये स्टेटाइट की माइक्रोबीड्स बना पाते थे, क्या इनके पास ऐसी टेक्नोलॉजी थी, वास्तव में हम ये नहीं समझ पाए हैं। और इसमें काम का कुछ नहीं है। हाँ, एक चीज़ समझो, देखो मैप आप देखो, जो फर्स्ट नंबर का मैंने मैप आपको दिखाया था उसमें आपको दो साइड दिखेगी, नागेश्वर और बालाकोट। मैं आपको दिखाता हूँ, देखो यहाँ है नागेश्वर, यहाँ है बालाकोट, ये कोस्टल एरियाज हैं। अब एक चीज़ समझो, यहाँ पे ये स्पेशलाइज सेंटर थे बीड मेकिंग के लिए, ठीक है, बैंगल्स के लिए, जो आपके ऑर्नामेंट्स होते हैं उनके लिए, क्योंकि यहीं से जो आपके स्टेटाइट है, जो मटेरियल्स है कोस्ट के आसपास जो मिलते थे वो उठा के लेके जाते थे, ठीक है। और ये भी हो सकता है कि जो फिनिश्ड गुड्स बनते थे वो सीधे फिर अर्बन सेंटर्स की ओर लेके जाते थे, जैसे कोस्टल एरियाज में बना दिया नागेश्वर बालाकोट में, और फिर इनको और सेटलमेंट्स में ले जाया जाता था। अब ये चीज़ ऐसे पता चली हमको, जो फिनिश्ड गुड्स होते थे जैसे कि बीड्स, वो चान्हूदारो और लोथल जो कोस्टल एरियाज थे वहाँ से उठा के मोहनजोदारो और हड़प्पा के पास कैसे ले जाया जाता था, ये हमें कैसे पता? हड़प्पा और मोहनजोदारो में भी तो वो चीज़ बन सकती है ना, हमें कैसे पता कि ये जो बीड्स वगैरह होते हैं ये नागेश्वर और बालाकोट में ही बनते हैं, सिर्फ बने थे। तो देखो ये आपको ये पता चलेगा जब हम पढ़ेंगे कि सेंटर्स को आइडेंटिफाई कैसे किया गया, कि कोई भी अगर सेंटर हो वहाँ पे ये क्राफ्ट प्रोडक्शन होता था नहीं होता था, इसके कुछ क्राइटेरिया होते थे कि जैसे रॉ मटेरियल देखो कि वहाँ पे कोई रॉ मटेरियल आपको मिल रहा है, स्टोन का, कॉपर का, और कुछ रॉ मटेरियल, या कोई अनफिनिश्ड ऑब्जेक्ट्स मिल रहे हैं, कोई वेस्ट मटेरियल आपको मिल रहा है, है ना। तो अगर वेस्ट मटेरियल आपको मिल रहा है तो उसका मतलब वहाँ पे प्रोडक्शन होता था, कंजप्शन भी होता था और प्रोडक्शन भी होता था। कैसे कह सकता हूँ मैं, आप अगर कोई फिनिश्ड गुड्स यूज़ कर रहे हो तो उसका कचरा क्या होगा, ठीक है ना। लेकिन आप कोई चीज़ बना रहे हो तो ज़रूरी है, हो सकता है कि उसका एक कुछ और निकल जाए, वेस्ट मटेरियल निकले तो वहाँ छूट जाए।
तो कोई भी आप अगर स्टोन का यूज ले रहे हो, जैसे आप पत्थर काट रहे हो कोई ऑब्जेक्ट बनाने के लिए, तो जो पीसेज होंगे कुछ तो वेस्ट निकलेगा ही ना, तो वेस्ट निकल के वो इधर उधर आप फैला दोगे तो वो जब खुदाई होगी तो उसमें दिख जाएगा। लेकिन फिनिश्ड गुड्स के साथ ऐसा नहीं होता, फिनिश्ड गुड तो बन के तैयार होके आ गया, उसमें तो कोई वेस्ट है ही नहीं। तो जहाँ हमको वेस्ट दिखाई दिया, हमें लगा कि हाँ यहाँ पे प्रोडक्शन होता था और ये फिनिश्ड गुड्स यहाँ बन के हड़प्पा और मोहनजोदारो में लेके जाए करते थे। जैसे टेराकोटा का फिगर देखो, ठीक है, तो चीज़ें समझ आ रही है ना। तो ये चीज़ तो हमको दिखाई पड़ गई कि कोस्टल एरियाज में, स्पेशलाइज सेंटर्स में भी प्रोडक्शन होता था, लेकिन कुछ कुछ प्रोडक्शन तो मोहनजोदारो और हड़प्पा में भी होता था, ठीक है। लेकिन आपको वो दो साइट याद रखनी है, नागेश्वर और बालाकोट। वो कोस्टल जगह थी, वहाँ पे मोस्टली वो स्पेशलाइज सेंटर थे। मोहनजोदारो और हड़प्पा स्पेशलाइज सेंटर नहीं थे, वहाँ पे कुछ कुछ काम होता था, लेकिन स्पेशलाइज सेंटर नागेश्वर बालाकोट जैसे कोस्टल एरियाज थे। अब मेटल कैसे प्रोक्योर किया जाता था, मेटल्स कैसे एक्सट्रैक्शन किया जाता था, तो कई तरह के मेटल्स आपको पता है यूज़ में लिए जाते थे। अब क्ले तो जैसे लोकली अवेलेबल था, लेकिन स्टोन, टिम्बर, मेटल ये दूसरी जगह से लाया जाना होता था। लाते कैसे थे? तो ट्रांसपोर्ट का आपका मेथड था बुलॉक कार्ट्स। ये कैसे पता चला हमको? कि खिलौने मिले हैं, बुलॉक कार्ट्स के खिलौने मिले हैं, तो वो जो यूज़ होता था तभी तो उसको खिलौना बनाया गया, तभी तो बच्चों के खेलने के लिए चीज़ें बनाई गई। टेराकोटा टॉय मॉडल्स, भाई आप बचपन में खेलते थे गाड़ियों से, छोटी-छोटी खिलौने से, तो वो गाड़ियाँ असलियत में है तभी तो खेलते थे ना। तो खिलौने से पता चला कि हाँ यूज़ होता था, और साथ में रिवर का रूट्स भी होता था। बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, रिवर का रूट्स, कोस्टल रूट्स का भी यूज़ होता था। अब इसमें क्वेश्चन पूछ सकते हैं यूपीएससी वाले, सीधे सीधे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि वो बुलक कार्ड्स का यूज़ करते थे, लैंड रूट का इस्तेमाल करते थे, रिवरिंग का नहीं करते थे, because there were chances of flooding. नहीं, रिवर रूट्स का भी कर सकते थे और लैंड रूट्स का भी करते थे। और यूपीएससी जिस तरीके सवाल पूछता है ना, देखो कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट उसके क्वेश्चन को मैच नहीं कर सकता, चाहे कोई भी हो, लेकिन आपको बस लेवल पकड़ना है यूपीएससी का। और यूपीएससी डिफरेंट डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछ सकता, डिफरेंट क्वेश्चन पूछता है, और लैंग्वेज उसकी ऐसी होती है कि आपको लगेगा हाँ यार ये तो सही स्टेटमेंट है, लेकिन वो सही नहीं होता है जनरली। इसलिए मैं कह रहा हूँ एज इट इज़ मत पढ़ो, शब्दों के अंदर झांको। रिवर रूट्स भी इस्तेमाल होता था, लैंड रूट्स भी इस्तेमाल होते थे। अब कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है यूपीएससी का, मैंने आपको बता दिया।
और भी तरीके से होता था। नागेश्वर और बालाकोट में तो शेल अवेलेबल था, शेल जो होते हैं ना, और भी साइट्स थे जैसे सोरतुगुई अफगानिस्तान में, मैंने आपको बताया था पिछले लेक्चर में, सोरतुगुई अफगान, अफगानिस्तान। लापीज लजूली एक ब्लू स्टोन होता था, लापीज लजूली ब्लू स्टोन था, उसके लिए बहुत फेमस था ये, ठीक है। और लोथल आपका फेमस था कार्नेलियन के लिए, स्टेटा-, स्टेटाइट के लिए और मेटल के लिए, ठीक है। स्टेटाइट और कार्नेलियन ये दोनों बहुत फेमस है, याद रखना। मोस्टली जो बीड्स होती थी, जो ऑब्जेक्ट्स होती थी हड़प्पा में, वो स्टेटाइट से बनाया जाता था। और भी तरीके होते थे, जैसे दूर दराज इलाकों में एक्सपीडिशन भेज देना, ट्रेडर्स के ट्रेडर्स गए और भर के माल लेके आ गए। राजस्थान में आप खेतड़ी में देखोगे कॉपर का, साउथ इंडिया में गोल्ड का, ये एक्सपीडिशन जाते थे, कम्युनिकेशन करते थे लोकल कम्युनिटी के साथ और वहाँ पे वो लेके आ जाते थे। ये कैसे पता चला? क्योंकि हड़प्पा के आर्टिफैक्ट्स हमको वहाँ मिले लोकल कम्युनिटी में, और लोकल कम्युनिटी से जो मटेरियल लेके आए वो तो हड़प्पा में मिलते ही थे, है ना। कि भाई हड़प्पन अपने आर्टिफैक्ट्स कुछ सील्स वहाँ छोड़ गए साउथ इंडिया में, राजस्थान में या शोरतुगई अफगानिस्तान में, तो वहाँ पे हमको पता चला अच्छा यहाँ भी कांटेक्ट था, तो कांटेक्ट बेवजह तो नहीं होगा, है ना। और खेतड़ी एरिया को यहाँ पे गणेश्वर जोधपुर कल्चर भी कहते थे, याद रखना। जो खेतड़ी एरिया था अपना उसको गणेश्वर जोधपुर कल्चर भी कहते थे, याद रखना। इसकी पोट्री थोड़ी हड़प्पा से अलग थी और कॉपर ऑब्जेक्ट्स भारी मात्रा में अवेलेबल हैं वहाँ पे दिखे थे। तो यही ऐसा महसूस होता है, ऐसा पता लगाया जा सकता है कि ये रीजन, खेतड़ी का जो रीजन है, ये कॉपर एरिया, कॉपर के जो, अ, copper basically as a raw material provide करता था हड़प्पन्स को, ठीक है। ये हड़प्पन सिविलाइजेशन है, उसके आसपास की कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशन है, ये आप देख सकते हो, ठीक है। हड़प्पन को मेलुआ कहते थे हड़प्पन्स को ये लोग। यहाँ मेसोपोटामिया है, मगन, दिलमुल, तुरन, ठीक है।
और दूर दराज इलाकों में भी कांटेक्ट था, जैसे कॉपर ओमान से भी लेके आते थे, ठीक है, क्योंकि ओमान में हमें हड़प्पा के कुछ आर्टिफैक्ट्स मिले और हड़प्पा, अ, हड़प्पन जो थे वो ओमान में जाके कॉपर लेके आते थे। हड़प्पन के जैसे निकल हो गया, सील्स हो गई, ये वहाँ मिली है। और हड़प्पन जार भी हमको ओमानी साइट्स पे मिला है, ठीक है। तो ये चीज़ें बताती हैं कि कॉन्टैक्ट थे। अब ये हमें पता नहीं कि ये जो वेसल्स हैं, जो जार होते थे, इनमें क्या रखते थे वो, कि सजावट के लिए रखते थे कि वास्तव में रखते भी थे कि नहीं रखते इसके अंदर, लेकिन इनको एक्सचेंज जरूर किया जाता था कॉपर के बदले में कि हड़प्पन गए, कॉपर लिया और वेसल दे दिया, वो वेसल को तोड़े, सजाए, कुछ उसमें डाले बर्तन में, उसको हमें कोई अंदाजा नहीं है। मेसोपोटामिया के जो टेक्स्ट हैं वो ओमन, ओमान को मगन कहते थे, ठीक है। मैंने आपको बताया अभी, आप मैप में देखो ये ओमान है, आज के मैप में देखो ये ओमान है, यहाँ पे ओमान का एरिया है, ठीक है। तो इसको मगन कहा जाता था मेसोपोटामिया के टेस्ट में, म-, मगन कहा जाता था, जैसे हड़प्पन्स को मेलुहा कहा जाता था, ठीक है। हड़प्पन सील्स, वेट्स हर जगह फेमस थे। और बहरीन को दिलमुन कहा जाता था, हड़प्पा को मेलुहा, ओमन को मगन कहा जाता था, ठीक है। तो हर तरफ से ट्रेड की संभावनाएँ थी। मेसोपोटामिया के टेक्स्ट मेलुहा यानी हड़प्पन्स को लैंड ऑफ सी फेयरर्स भी कहते थे, और वहाँ की जो सील्स हैं उनमें शिप्स का भी डिपिक्शन था, शिप्स और बोट्स का, यानी रिवरन रूट्स का इस्तेमाल किया जाता था, नेवी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता था। अब बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है सील्स एंड सीलिंग्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। कम्युनिकेशन के लिए बहुत ज़रूरी होता है। देखो बार्टर सिस्टम था, बार्टर सिस्टम था, वहाँ पे मनी नहीं थी, कोई स्टैंडर्ड करेंसी नहीं थी कि कोई आप हड़प्पन करेंसी है जो ओमान में चल गई या हड़प्पन के अंदर अंदर चल गई। सील्स का उपयोग होता था ट्रेड के लिए, कम्युनिकेशन के लिए। लेकिन कैसे, देखो कोई पैकेट है, कोई, कोई मैंने कोई चीज़ पैक कर दी, अब उस पर ना सील लगा दिए जाते थे और सील पे इम्प्रेशन एक कुछ लिख दिया जाता था, कुछ डाल दिया जाता था।
और अगर वो सामान हम, मैं जैसे मैंने कोई सामान उस पर सील कर दी, सील लगा दी, कुछ लिख दिया उस पर, अब जनरली वो अपना नाम पता लिखते थे ट्रेडर्स की यहाँ से हम भेज रहे हैं, और वो जब उस आदमी तक पहुँचती थी और उस आदमी वो जब वो देखता था उस सामान को, अगर उसको लगता था कि सील जो है थोड़ी सी लग रही टेम्पर्ड है इसके साथ, मतलब इसके साथ छेड़खानी हुई है, तो समझ जाता था कि यहाँ पे चोरी हुई है या फिर ये सही सलामत पहुँची है। मतलब सील्स एक अंदाज़ा दे दी जाती, दे, दे जाया करती थी सामने वाले को कि भाई आइडेंटिटी क्या है सेंडर की, छेड़छाड़ तो नहीं हुई है, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आने वाली है, ध्यान से सुनना आगे। हड़प्पन सील्स में राइटिंग, जैसे मैंने बताया कि सेंडर अपनी आइडेंटिटी लिख देता था, तो प्रोबेबली लगता है जैसे ओनर का टाइटल, नेम, ये सब होगा। और कुछ एनिमल्स के फिगर्स, मोटिव्स भी थे जो एक मीनिंग देते थे उस सील को उन लोगों के लिए जो पढ़ नहीं पा, पा, पा सकते थे। जैसे आज होता है आप वोट देने जाते हो तो होता है ना निशान साइकिल का, झाड़ू का, कमल का, तो उन लोगों के लिए होता है जो इलिटरेट होते हैं, जो नाम पढ़ के वोट नहीं दे सकते है ना नॉर्मली। तो इसीलिए सील जो होती थी, अगर किसी को वहाँ पढ़ना नहीं आता था तो एनिमल्स की फिगर्स का भी इस्तेमाल किया जाता था, है ना। तो ये याद रखना। अच्छा, इंस्क्रिप्शन सील पे जो होते थे वो छोटे छोटे थे, लेकिन लॉन्गेस्ट हमको मिला है उसमें 26 साइंस थे। और स्क्रिप्ट अब तक अनडेसिफर्ड है हड़प्पा की, आप सबको पता है। Script right to left, mostly right to left लिखी जाती थी और कभी-कभी लेफ्ट टू राइट भी लिखी हुई देखी गई। और ज़रूरी नहीं है कोई अल्फ़ाबेटिकली है, है ना। बहुत सारे साइन थे इसके, 375 से चार साढ़े चार सौ तक के इसके साइन थे। ये पता चलता है हमको मोस्टली राइट टू लेफ्ट ही लिखी गई थी। लेकिन अब आप एक बार दिमाग लगाओ कि अगर आपको स्क्रिप्ट डेसिफर आपने की नहीं अभी, अगर आपको पता ही नहीं कि क्या लिखा है सामने वाले ने, तो आप ये कैसे पता लगा लोगे कि ये राइट टू लेफ्ट लिखी गई थी। अगर आपको चाइनीज़ पढ़नी नहीं आती तो आप ये कैसे पता लगा लोगे कि चाइनीज़ में जो लिखा हुआ है ये लेफ्ट टू राइट लिखा हुआ है या राइट टू लेफ्ट लिखा हुआ है। जैसे हम लिखते हैं कॉपीज़ में लेफ्ट से शुरू करते हैं राइट तक, तो हम कैसे पता करेंगे। तो इन्होंने बहुत अच्छा दिमाग लगाया आर्कियोलॉजिस्ट ने, और यही मज़ा आता है हिस्ट्री को पढ़ने में कि एक चीज़ देखी गई। देखो आप लिखते हो लेफ्ट से, जब आप लिखते हो ना तो जमा जमा के आराम से लिखते हो, जैसे आप कॉपी में लिखते हो तो जमा जमा के लिखते हो, और लास्ट में राइट तक आते आते जब जगह कम, आपको एक ही लाइन में मान लो कोई चीज़ लिखनी है तो आप शुरू में थोड़ा स्पेस छोड़ छोड़ के लिखते हो जमा के सुंदर सुंदर, बाद में आपको पता चलता है जगह कम बची है तो आप थोड़ा घिच पिच करने लग जाते हो। या फिर आप यूपीएससी के कोई आंसर्स में या आप कहीं भी कुछ लिखते हो तो आपको पता है कि एक पेज अगर आपको मैं दूँ बोलूँ सुंदर भी लिखना है और इतना सब कुछ भी लिखना है, तो आप ऊपर तो अच्छे अच्छे जमा जमा के लिखोगे, नीचे घिच पिच कर दोगे उसको मुँह आने के लिए, उसको फटाफट उसमें वो आ जाए। तो अब क्या ये देखा गया हड़प्पन्स की जो सील्स वगैरह यहाँ पे कि राइट साइड में तो अच्छी खासी स्पेस छोड़ रखे थे, लेफ्ट तक आते आते घिचपिच कर रहे थे, यानी शुरू वो राइट से करते थे इसका मतलब, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। और सील्स पे ही नहीं बल्कि कॉपर टूल्स पे, जार्स पे, टेराकोटा टेबल्स पे, टैबलेट्स पे सॉरी, और ज्वेलरी पे, बोन रोड्स पे, और इवन साइन बोर्ड भी मिला यहाँ पे। इन सब में कुछ ना कुछ लिखा हुआ मिला है, ठीक है। और पेरिशेबल मटेरियल्स भी मिले, जैसे फ्रूट्स वगैरह जो पेरिशेबल मटेरियल्स होते हैं ना, वहाँ भी यहाँ राइटिंग देखी गई। तो इसका मतलब लिटरेसी ज़्यादा ही थी वहाँ पे, है, ज़्यादा ही लिटरेट लोग थे। तो ये इसका जवाब हमें नहीं पता, लेकिन ये हम कह सकते हैं कि हाँ मतलब, लेकिन राइटिंग का इस्तेमाल अच्छे से करते थे। और वेट की अगर हम बात करें तो जैसे कि वेट नापते थे, कितना वेट है किस सामान का, तो वो किससे नापते थे। जैसे आजकल दुकानों पे तो पहले आप तो मशीनें आ गई, आपको पता मशीनों से पहले बाट होते थे, ठीक है, पचास किलो का बाट, सौ किलो का बाट, एक पत्थर टाइप होता था गोल सा, अगर आपने कभी देखा हो तो, है ना। तो आ, उस टाइम भी कुछ ऐसा ही था, एक स्टोन होता था जिसका नाम था चर्ट, जो क्यूबिकल होता था और कुछ उस पर लिखा हुआ नहीं था, वो वेट की तरह होता था कि भाई उसमें ना मतलब अलग अलग वेट के पत्थर होते थे, डोमिनेशंस होते थे, एक दो चार, मैं नहीं कह रहा एक किलो या चार किलो, कुछ होता होगा वहाँ पे उनके हिसाब से, लेकिन डोमिनेशंस होते थे एक दो चार आठ सोलह बत्तीस और बारह हज़ार आठ सौ तक जाते थे, है ना। और डेसिमल सिस्टम भी फॉलो करते थे वो लोग। तो बड़े छोटे छोटे जो वेट्स हैं वो तो ज्वेलरी बीट्स के लिए होंगे, और ज़्यादा कुछ यहाँ पे हमको मिला नहीं वेट्स के मामले में, बस इतना याद रखना डेसिमल सिस्टम भी था और छोटे छोटे वेट्स ज्वेलरी और बीट्स के लिए यूज़ होते थे। अब बात करते हैं इनके ऊपर अथॉरिटी कौन थी। भाई एक बात बताओ मुझे, लोग के लोग जा रहे हैं कुछ सामान लेने, सील्स में आपको यूनिफॉर्मिटी मिल रही है, घरों में यूनिफॉर्मिटी मिल रही है, ट्रेड एक्सटेंसिवली हो रहा है, तो कोई तो कंट्रोलिंग अथॉरिटी होती होगी। पोट्री अगर हर जगह एक बन रही है, सील्स, वेट्स, ब्रिक्स, मैंने क्या बोला था, ब्रिक्स स्टैंडर्ड साइज की थी पूरे इंडस वैली सिविलाइजेशन में, एक ही रेशियो में, लेंथ, विड्थ और हाइट में। कोई तो होता होगा ना जो इंस्ट्रक्शन देता होगा। एक सेंटर ऐसा तो है नहीं कि पूरे रीजन के लिए केवल एक सेंटर पे प्रोड्यूस होती थी, अलग अलग सेंटर्स होते होंगे, तो उन पे कोई तो ऑर्डर देने वाला होता होगा ना कि आपको यहाँ से बनाना है, जम्मू से लेकर गुजरात तक जो भी ब्रिक्स बनाते थे उनको कहीं से तो ऑर्डर आता होगा ना कि इस साइज का बनाना है।
और जैसे मैंने बोला सीटाडेल है, या फिर और भी कुछ जगह हमने देखी जो स्ट्रेटेजिक लोकेशंस पे हैं, कुछ स्पेसिफिक लोकेशन पे हैं, तो लगता है जैसे ऑर्डर देने के लिए बने हैं। और मैंने आपको बोला कि ब्रिक्स वगैरह बनाए जाते थे, वॉल्स वगैरह, प्लेटफॉर्म्स वगैरह बनाए जाते थे, तो इनके लिए लेबर भी लगता था। जैसे सीटाडेल है, सीटाडेल के लिए बहुत लेबर लगा था बनाने के लिए, तो उस लेबर को लार्ज स्केल पे मूव करने के लिए भी तो कोई अथॉरिटी होनी चाहिए ना, कोई तो ऐसा होना चाहिए जो इसको ऑर्गेनाइज करता होगा। तो यहाँ पे क्या राजा महाराजा की संभावना थी? तो अगर हम देखें तो एक इमीडिएट आंसर हमको नहीं मिलता है ना, एक ऐसे क्लियरली एविडेंट आंसर नहीं मिलता है। आप जैसे सीटाडेल की बात कर लो, उसको आप कह दो कि ये तो राजमहल है, पैलेस है, लेकिन कोई एविडेंस नहीं है ना कि राजाओं के लिए था। हाँ, जैसे आपको एक प्रिस्ट किंग, जैसे बियर्डेड जो आपको प्रिस्ट मिला है, वो आप कह सकते हो कि ये प्रिस्ट किंग थे, ये ऑर्डर दे सकते थे, लेकिन हम कंप्लीटली नहीं कह सकते हैं ना। तो हमें क्या है, अभी तक की चीज़ें क्लियर नहीं हुई हैं कि हड़प्पन सिविलाइजेशन कैसे, रिचुअल्स कैसे काम करते थे और कौन परफॉर्म करता था, या परफॉर्म करता करने वाला जो होता था क्या उसके पास वास्तव में पॉलिटिकल पावर होती होगी। भाई जो बीडेड प्रिस्ट था, कितना ही अमीर हो, कितना ही रिचुअल्स को कंडक्ट करवाता हो, क्या वास्तव में पॉलिटिकल पावर उसके पास थी? तो कुछ आर्कियोलॉजिस्ट यहाँ पे कहते हैं कि हड़प्पन्स के बाद कोई रूलर नहीं थे और सबके पास इक्वल स्टेटस था। कुछ कहते हैं कि यहाँ पे एक तो नहीं था एक रूलर, लेकिन कई सारे रूलर्स थे। जैसे मोहनजोदारो के पास अपना रूलर है, हड़प्पा के पास अपना रूलर है। कुछ कहते हैं कि एक ही स्टेट था, ठीक है, मतलब सिंगल स्टेट था, सिंगल रूलर था, क्योंकि हर जगह प्लान्ड सेटलमेंट मिले हैं, प्लान्ड ब्रिक्स मिली हैं, स्टैंडर्ड रेशियो मिला है ब्रिक्स का। तो किसकी ज़्यादा हमें लगता है कि सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी हो सकती है इन थ्योरी में से, कि कोई रूलर नहीं था, एक रूलर था, या अलग अलग रूलर थे? तो जो एक रूलर वाली थ्योरी है कि सिंगल स्टेट था, वो ज़्यादा पॉसिबल लगती है, क्योंकि इतना बड़ा जो लार्ज स्केल पे होता था, जो ट्रेड वगैरह होता था, और इतने कॉम्प्लेक्स डिसीजन, ब्रिक्स की साइज़ कितनी होनी चाहिए, कितनी प्लेटफॉर्म जो बनाने हैं, जो घर बनाने हैं, कितना लेबर मूव करना है, कहाँ से सामान लेना है, ये सब कॉम्प्लेक्स डिसीजन के लिए एक जो है सिंगल स्टेट होना जरूरी है, वरना कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो सकते थे। हड़प्पा में मान लो अपना रूलर होता, मोहनजोदड़ो में अपना रूलर होता, तो जरूरी नहीं था कि ब्रिक्स की स्टैंडर्ड साइज हो सकती थी। तो सिंगल स्टेट था, उसके नीचे कोई अथॉरिटीज़ हो सकती होगी तो होती होगी, लेकिन सिंगल स्टेट था, ठीक है।
अब ये है हमारा end of civilization. Harappan civilization कैसे ख़त्म हुई। हम जब जल्दीबाजी नहीं करेंगे, आराम आराम से पढ़ेंगे। आप लोगों को लग रहा होगा कि आधा घंटा का एक लेक्चर है और इंडस वैली सिविलाइजेशन के दो लेक्चर आ चुके हैं, दूसरा लेक्चर है, फिर भी चैप्टर खत्म नहीं हुआ। देखो गलती यही क्या होती है कि बिगिनर्स जो होते हैं, जो शुरू में चाहे बिगिनर्स हो चाहे कोई भी हो, जल्दबाजी जब कर देते हैं ना, तो फिर यहाँ पे चीज़ों को समझने में दिक्कत हो जाती है। और इसी का रिजल्ट है कि कल मैंने जो क्वेश्चन डाला था Telegram पे, उसको तीस परसेंट से कम लोगों ने सोल्व किया। अब आज जो लेक्चर है उसका भी मैं डालूंगा, देखता हूँ कितने लोग सही करते हैं। और यकीन मानिए बेसिक लेवल की एक NCERT है, बेसिक जिसको हम कहते हैं वो है स्टैंडर्ड बुक्स, जैसे नितिन सिंघानिया या आर एस शर्मा, ये तो अलग ही लेवल की हैं, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा आर एस शर्मा जो नई वाली है वो भी पढ़ लीजिए, नितिन सिंघानिया को पढ़ लीजिए, काम आएंगी। लेकिन NCERTs को अच्छे से पढ़िए क्योंकि ये बेसिक है, है ना। तो कल हम पढ़ेंगे द एंड ऑफ सिविलाइजेशन, और इसके आज के लेक्चर पे कोई क्वेश्चन बनता है तो मैं बनाऊंगा ज़रूर। Telegram पे achieveias पे जाके इस क्वेश्चन को सॉल्व करें। एंड ऑफ सिविलाइजेशन कल पढ़ेंगे। चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।